लीसा जोके काफी सेंसिटिव है जोके एमोशनली अपने परिवार के बाद सिर्फ एक इंसान से जुड़ी हुई थी जिसका नाम है अखिलेश अखिलेश को वो अनल मानती थी और इस अनल के इर्द गिर्द उसने अपनी पूरी जिंदकी बुनी हुई थी लीसा की फामिली में एक उसकी दादी थी जो के चल बसी ऐसे में सिर्फ अखिलेश के साहरे जी रही थी लीसा और अब चब अखिल का इतना बड़ा सच आया लीसा के सामने तो उसके पैरो तले जमीन के सक गई लीसा के आंसो थमने का नाम नहीं ले रहे थे लीसा रोती बलखती नायरा से बस ये कह रही थी कि मेरी जन्दगी में सब कुछ बरबाद हो गया अब शायद मैं कभी सेटल ना हो पाँ शायद मैं कभी किसी पे भरोसा ना कर पाँ शायद मैं कभी किसी से प्यार ना कर पाँ तूटी हुई लीसा को संभालने पहुंची नायरा ने उसे काफी कुछ समझाया है लेकिन लीसा कितना उन सब बातों को समझ पाई है ये कहना मुश्किल है हम आपको बता दें कि शायद अब लीसा एक ऐसा फैसला ले सकती है जिसकी वजह से लीसा के करीबियों का दिल तूचाएगा एक खबर में बताया जा रहा है कि लीसा ससाइट करने की कोशिश कर सकती है और अगर लीसा ने ऐसा किया तो क्या होगा अखिल का यह देखने वाली बात होगी क्योंकि अखिल भी अपना दिल लीसा को दे बैठा है अब सुरेखा नहीं बलके उसके दिल में लीसा बसती है क्या बिना लीसा के अखिल जी पाएगा सब्सक्राइबर्स टॉप नियूस की रिपोट